जी हाँ फ्रेंड्स, आप देख के ही समझ गए होंगे आज हम बनाने वाले हैं cheesy creamy pasta. Weikfield की पैकेट आती है मार्केट में, बहुत ही सस्ती है और ये बहुत सस्ते दामों में बहुत अच्छी बनेगी। मैं आपको पैकेट सामने से दिखाती हूँ। देखिए weikfield की पास्ता है, cheesy creamy pasta बोलते हैं इसे हम। या फ्लेवर काफ़ी अच्छा लगता है, सिंपल है लेकिन बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। सिक्सटी फोर ग्राम्स का आता है और ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में ये आ जाता है। और सिर्फ सेवन मिनट्स लगते हैं इसे बनाने में, ज़्यादा समय भी नहीं लगता और कुछ भी नहीं मिलाएंगे हम, सारे मसाले इसी में आते हैं, हमें घर से कुछ भी नहीं डालना है। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ पानी, एक कप मैंने यहाँ पे पानी डाला है। अब हम डालेंगे इसमें हाफ कप दूध। अब हम पास्ता के पैकेट लेंगे और इस पास्ता के पैकेट को खोलेंगे और उसमें एक पास्ता सॉस मेकर बोल के निकलता है, छोटी सी पैकेट होती है, उसमें सारे मसाले होते हैं। हम घर के कोई भी सामान को नहीं डालेंगे, बस उसी मेकर को हम डालेंगे, सॉस मेकर को। तो मैं सामने से दिखा रही हूँ, देखिए हमने पैकेट को खोल लिया, इस तरह के पास्ता निकलते हैं। और ये देखिए weikfield pasta sauce maker बोल के निकलता है। बस ये मसाले पूरे कंप्लीट है, हमें कोई भी घर से मसाला नहीं डालना है। तो सबसे पहले हम इस मेकर को डाल देंगे, सॉस मेकर को, ताकि ये अच्छी से हमारे दूध और पानी के साथ मिक्स हो जाए, बिल्कुल भी लम्स नहीं रहें। ये ध्यान में रखना है, लम्स नहीं रखना है, वरना बाद में जाके बहुत प्रॉब्लम होती है। सबसे पहले आप सॉस मेकर ही डालें। इससे क्या होगा, आप पहले से अच्छे से मिला लेंगे दूध और पानी के साथ और लम्स रहेंगे उसे आप ख़त्म कर लेंगे। इस तरह से प्रेस करते करते ख़त्म हो जाते हैं, बिल्कुल भी लम्स नहीं रहते हैं। और यदि आप इसमें पास्ता पहले डाल देते हैं और बाद में मेकर डालते हैं तो वो लम्स को ख़त्म करने में बहुत प्रॉब्लम होती है। इससे पहले आप सॉस मेकर डालें, बाद में हम पास्ता डालेंगे। तो देखिए इसे मैं कंटिन्यू इस तरह से चला रही हूँ ताकि जो इसमें सॉस मेकर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए, बिल्कुल भी लम्स नहीं रहे, कोई गुठले नहीं रहे। तो इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम डालेंगे पास्ता। देखिए जो पास्ता था ये सारा पास्ता इसमें हम डाल देंगे। काफ़ी क्वांटिटी में पास्ता बनता है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में और बहुत ईजी है बनाना। अब इसे हम अच्छे से इसके साथ मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसे हम ढक देंगे फाइव मिनट्स के लिए। जी हाँ, फोर से फाइव मिनट्स लग जाते हैं इसे पकने में। मैंने इसे खुला करके भी पकाया था, बिल्कुल भी नहीं अच्छे से पकता है। ढकना बहुत ज़रूरी है। लो फ्लेम में रखते हुए आप फाइव मिनट्स के लिए इसे ढकना है और दो मिनट के बाद एक बार आप चेक कर लीजिएगा, उसके बाद चला लीजिएगा, फिर से वापस ढक दीजिएगा। तो टोटल फाइव मिनट्स लगते हैं इसे पकाने में। लो फ्लेम में रखते हुए फाइव मिनट्स लग जाते हैं पकने में। ये परफेक्ट पकेगा, आप चेक कर लीजिएगा, काफ़ी सॉफ्ट हो जाएंगे हमारे पास्ते, मुंह में घुल जाने वाले पास्ते बन जाएंगे, काफ़ी क्रीमी। और जैसे हम इसमें मसाला डाल-, डालते हैं ना सॉस मेकर, तो बहुत अच्छी सी स्मेल आती है, बहुत टेस्टी लगता है। आप ज़रूर इसे ट्राई करें। तो देखिए फाइव मिनट्स हो गए हैं, हम लीड को हटा देंगे। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। देखिए हमारे पास्ता बहुत अच्छे से सीज चुके हैं, बहुत परफेक्ट हुए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें जो हल्का सा लिक्विड है ना, ये पानी जो है मेकर में का हमारा जो ये सॉस है, इसे अच्छे से हम ये चला लेंगे दो मिनट के लिए। और इससे क्या होगा कि ये लिक्विड फॉर्म थोड़ा सा थिक करना हमें, तो दो मिनट के लिए गैस में इसे फिर से हम चलाते रहेंगे ताकि ये थोड़ा थिक हो जाए और काफ़ी क्रीमी लगे। तो इस तरह से कंटिन्यू दो मिनट हम गैस में से रखेंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि हमारा creamy pasta बन के रेडी हो जाए। सिर्फ दो मिनट और लगेंगे, बस इसे कर लेते हैं। उसके बाद हमारा पास्ता बन के रेडी हो जाएगा। हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में सर्व करेंगे।
तो देखिए क्या अच्छा लग रहा है ना, देखिए कितना अच्छा लग रहा है, काफ़ी क्रीमी बना है ना, हमने कुछ भी नहीं मिलाया इसमें फिर भी। और अगर आप चाहें तो आप इसमें चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, घर का ऑर्गेनो तो इसमें था ही, आप चिली फ्लेक्स ऊपर से डाल सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। थोड़ा सा सॉल्ट और चाहें तो आप डाल सकते हैं, क्योंकि सॉल्ट डालने से थोड़ा सॉल्ट इसमें हल्का कमी लगती है सॉल्ट की, आप थोड़ा सा सॉस डाल दें और किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में सर्व करेंगे। तो देखिए मैंने एक प्लेट ले लिया है, इसमें हम cheese pasta को निकाल लेंगे और मैं आपको सामने से दिखाऊंगी कि कितने क्रीमी बने हैं। बहुत ही क्रीमी देखिए बनके तैयार हैं। घर में बिल्कुल कोई झंझट नहीं, कोई मसाले हमने घर से नहीं डाले, बस लाओ उबालो और इसे खा लो। तो इससे अच्छा नाश्ता क्या हो सकता है, कभी भी इच्छा आप तुरंत से बना सकते हैं। तो मेरी अगर ये recipe आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।